फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने Maths N More channel subscribe नहीं किया है तो उस लाल बटन पर क्लिक करके Maths N More चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उस सब्सक्राइब पे क्लिक करने के बाद जो बेल का आइकन आता है उस पर भी प्रेस कर दीजिए। फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने Maths and More channel subscribe नहीं किया है तो उस लाल बटन पर क्लिक करके Maths N More चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उस सब्सक्राइब पे क्लिक करने के बाद जो बेल का आइकन आता है उस पर भी प्रेस कर दीजिए। हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो सीरीज़ में हम क्लास टेंथ का जो साइंस का चैप्टर है ऑप्टिक्स का, जिसका नाम है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, सभी ने ये चैप्टर देखा होगा। One of the most important chapters है फिजिक्स का और इस चैप्टर से न्यूमेरिकल आने के सबसे हाईली चांसेस रहते हैं और इनफैक्ट पेपर में न्यूमेरिकल आते ही आते हैं। बोर्ड के एग्जाम की बात कर रहा हूँ। इस वीडियो सीरीज़ में मैंने करीब आठ दस न्यूमेरिकल लिए हैं जो कि सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं रिफ्रैक्शन के, रिफ्लेक्शन के, ठीक है, स्नेल्स लॉ के बेस्ड पे। सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इसलिए वीडियो एंड तक देखना। मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चंस हैं that are always asked in the board examinations and the most repeated questions. Definitely कोई ना कोई क्वेश्चन मैच कर सकता है आने वाले बोर्ड एग्जामिनेशंस में, तो ध्यान से देखना। मैंने बोला है कर सकता है, ये नहीं कि करेगा ही करेगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए अपना सीरीज स्टार्ट करते हैं, अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Question says that an object of 5 centimeter in length is held 25 centimeter away from a converging lens of focal length 10 centimeter. Draw the ray diagram and find the position, size and nature of the image formed. ठीक है भाई, अब देखते हैं क्या इसमें करना है। क्वेश्चन था कि एक ऑब्जेक्ट है 5 सेंटीमीटर का, कितनी सेंटीमीटर की दूरी पे है? 25 सेंटीमीटर की दूरी पे है। कौन सा लेंस है? Converging lens. कन्वर्जिंग लेंस कौन सा होता है? कन्वेक्स लेंस। फोकल लेंथ भी दे रखा है, तो याद रखना है कॉन्वेक्स लेंस का। फ्रेंड्स पहले बता रहा हूँ, मेरी राइटिंग बहुत ख़राब है, तो कोई कमेंट में पोस्ट करके ये मत बोलना सर आपको लिखना ही नहीं आता, पढ़ाओगे क्या। तो राइटिंग मेरी ख़राब है, पहले ही बता रहा हूँ, I am really sorry for that. Convex lens का जो फोकल लेंथ होता है पॉजिटिव होता है, कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ होता है नेगेटिव में। इस क्वेश्चन में आपको फोकल लेंथ दे रखा है कितना है, 10 सेंटीमीटर, और कह रहा है कन्वर्जिंग लेंस है, तो कौन सा आपका लेंस होगा? कन्वेक्स लेंस होगा। So focal length will be plus ten centimetre. अब दूसरी सबसे मेन चीज़ ये याद रखनी है कि चाहे मिरर का सवाल हो चाहे लेंस का सवाल हो, कोई सा भी सवाल हो, यू की वैल्यू कभी भी 20 माइनस में ही ली जाती है। याद रखना भाई, जब तक न्यूमेरिकल्स करोगे, in every question, in every numerical, each and every time the object distance is taken in negative minus only, that is minus twenty five centimetre. और ऑब्जेक्ट का साइज कितना था? 5 centimetre. So the height of the object will be 5 centimetre. अब क्या रहा है कि draw a ray diagram and find the position, size and nature of the image formed. ठीक है, वो तो हम बता देंगे। अब पूछना क्या था, सॉरी इसमें पूछा क्या था कि पोजीशन बताना है, मतलब ये आपको v बताना है, फिर साइज बताना है मतलब हाइट ऑफ द इमेज भी बताना है, और फिर नेचर बताना है मतलब आपको मैग्निफिकेशन भी बताना है।
So we have a simple formula that is the lens formula, 1 by F is equal to 1 by 1 by V minus 1 by U. So 1 by F में 1 by 10 equal to 1 by V minus upon minus 1 by 25। तो ये फर्दर क्या हो जाएगा, 1 बाई 10, अब ये हो जाएगा minus minus plus, so 1 by V plus 1 by 25। अब ये 25 इधर आके माइनस हो जाएगा, तो 1 बाई 10 माइनस 1 बाई 25 हो जाएगा 1 बाई वी। तो अब डायरेक्टली 1 बाई वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1 by 10 minus 1 by 25, 25 और 10 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 50, 50 हमारा एलसीएम हो जाएगा। 10 फाइव ज़ा फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, थ्री बाई फिफ्टी। तो हमारी वी की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टी बाई थ्री सेंटीमीटर। तो ये हमारी वी की वैल्यू आ गई। अब हमको क्या निकालना था, height of the image. Height of the image निकालने से पहले मैग्नीफिकेशन निकाल लेते हैं। मैग्नीफिकेशन का सिंपल सा फॉर्मूला होता है m is equal to V upon U. तो v हमारा कितना है, फिफ्टी अपॉन थ्री इंटू यू की वैल्यू कितनी है, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो माइनस ट्वेंटी फाइव। तो मैग्नीफिकेशन हमारा कितना आ जाएगा, माइनस टू अपॉन थ्री। ये मैग्नीफिकेशन की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब मैग्नीफिकेशन की एक और फार्मूला होता है हमारा, मैग्नीफिकेशन का एक और, एक और फार्मूला होता है कि m is equal to height of the image upon height of the object. इस फॉर्मूले से हमारी हाइट ऑफ द इमेज भी आ जाएगा। तो मैग्नीफिकेशन के फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देते हैं। अभी अभी मैग्नीफिकेशन की वैल्यू निकाली हमने कितनी, two by three. So minus two by three is equal to height of the image हमको पता करना है और हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट हमको दे रखा है। हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट हमको कितना दे रखा है, 5 centimetre. So height of the image कितना हो जाएगा, हाइट ऑफ द इमेज हो जाएगा आपका minus ten by three centimetre. So I hope friends ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। ये 5 जाके इधर से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो फाइव टू ज़ा टेन माइनस टेन बाई थ्री। और मैग्नीफिकेशन हमने कैसे निकाला, m is equal to V upon में यू। वी की वैल्यू कितनी आ रही थी, 5 में से 2 गया 3, 3 अपॉन में 50, फिफ्टी बाई थ्री हमारी वी की वैल्यू आ रही थी। तो फी, तो वी की वैल्यू हमने डायरेक्टली यहाँ से पुट कर दी थी और यू की वैल्यू हमारी कितनी थी, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, माइनस टू बाई थ्री हमारा मैग्नीफिकेशन आ रहा था। मैग्नीफिकेशन की डायरेक्टली वैल्यू लिख दी। मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है, height of the image upon the height of the object. तो हाइट ऑफ द इमेज कितना आ गया, टेन बाई थ्री सेंटीमीटर। अब इसका डायग्राम मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, इसलिए वीडियो एंड तक देखना, डायग्राम बाद में बताऊंगा सारे के सारे क्वेश्चंस के। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। आंसर we का भी आ गया, हाइट ऑफ द इमेज का भी आ गया और मैग्नीफिकेशन का भी आ गया। तो मैग्नीफिकेशन हमारी किस में आ रही थी, एक चीज़ मैं और बता दूं, क्योंकि मैग्नीफिकेशन हमारा माइनस में आ रहा था और जब हमारा मैग्नीफिकेशन माइनस में आता है तो नेचर क्या हो जाता है, रियल एंड इन्वर्टेड। तो हमने नेचर भी बता दिया, नेचर क्या है, रियल एंड इन्वर्टेड है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, जब आप हमारे Maths N More चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, आपके फ़ायदे की बात बता रहा हूँ, तो उसमें क्लास टेंथ का 2019 का पूरा का पूरा सैम्पल पेपर आपको साइंस का सॉल्व्ड मिलेगा। इस तीनों वीडियो की सीरीज़ को ज़रूर देखिए जो कि लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी आपको बोर्ड की प्रिपरेशन में। और फ्रेंड्स, वैसे ही क्लास टेंथ के प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं, सारे के सारे मैं बता के अपलोड कर चुका हूँ। ये वीडियो सीरीज़ भी देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फायदा करेगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस नहीं कर पाते हैं। और जो आखिरी का सेक्शन होता है जिसमें छः सवाल होते हैं दो नंबर के, सारे के सारे प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। और वैसे ही जब आप हमारे चैनल के होम टैब पे आएंगे तो आपको क्लास टेंथ के बहुत सारा स्टडी मटीरियल मिलेगा, इंग्लिश का, हिंदी का, मैथ्स का, मैथ्स का बोर्ड का रिवीजन का, सारे के सारे सैम्पल पेपर। तो ये सारी वीडियो सीरीज़ भी आप चेक करिए। और वैसे ही फ्रेंड्स 2018 का भी सैम्पल पेपर मैंने साइंस का पूरा का पूरा सॉल्व करके डाल रखा है, वो भी तीन पार्ट्स में है, उसको भी आप चेक कर लीजिएगा, वो भी लेटेस्ट पैटर्न पे ही है। ठीक है। और फ्रेंड्स, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जिसके लिए मैंने ये चीज़ आपको ओपन करके बताई है कि क्लास टेंथ की बोर्ड की मैंने रिवीजन की सीरीज़ बना रखी है, जिसके अंदर 300 से 400 सवाल एक नंबर के, दो नंबर के, तीन नंबर के, पाँच नंबर के मैं ऑलरेडी बता के अपलोड कर चुका हूँ। मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, बोर्ड में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, इन सबको आप ज़रूर देखिएगा, बोर्ड की प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इंस्टा मोजो डॉट कॉम करके एक वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे मैंने क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के कंबाइंड नोट्स, बायो के नोट्स, केमिस्ट्री के नोट्स, वैसे ही मैंने फिजिक्स के नोट्स अपलोड कर रखे हैं स्टूडेंट्स के लिए। फ्रेंड्स, ये आपको बोर्ड की तैयारी करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। जो बच्चा पास नहीं हो पा रहा है उसको पास होने में हेल्प करेंगे, आपके जो टॉपिक में गैप हो जाती है उसकी फिलिंग करेंगे। तो आप इन नोट्स को भी चेक कर सकते हैं और परचेज कर सकते हैं। Friends, height of the image कभी हाइट माइनस में होती नहीं है, तो इसलिए हम इसका मॉड ले लेंगे, तो आंसर हमारा आ जाएगा टेन बाई थ्री सेंटीमीटर।
सारे इंपॉर्टेंट सवाल इधर हैं।